Digital signal क्या है और Digital Signal हम communication में कैसे डिफाइन करते हैं, कैसे समझते हैं। देखिए, सबसे अच्छा तरीका है Digital Signal को समझने का कि आप analog signal को समझ जाएं। ये सब मान के चलिए कि analog signal जो है, Digital Signal एनालॉग नहीं है। देखिए कैसे, Digital Signal, एक तो analog signal जो है वो कॉन्टिन्यूस होता है, है ना, डिस्क्रीट नॉन डिस्क्रीट होता है। कहने का मतलब कि ये Digital Signal क्यों नहीं है, क्यों? क्योंकि एक तो ये कॉन्टिन्यूस है, Digital Signal कॉन्टिन्यूस नहीं होता, ये नॉन कॉन्टिन्यूस होता है। दूसरा डिस्क्रीट मतलब ये है कि हर पॉइंट पे आपको वैल्यू मिलेगी analog signal में, Digital Signal में आपको डिस्क्रीट वैल्यू मिलेगी, मगर हर पॉइंट पे आपको वैल्यू नहीं मिलेगी। ओके, तो Digital Signal जो होते हैं वो बनते एनालॉग से ही हैं, तो आपको एनालॉग समझना बहुत जरूरी है इसके लिए। Digital Signal जो होते हैं वही analog signal हो, का बाइनरी फॉर्म होते हैं, यानी डिजिटल, Digital Signal को हम बाइनरी फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, बाइनरी फॉर्म में दिखाते हैं। और यहां पर भी यही हो रहा है कि हम दिखा तो रहे हैं, बिल्कुल ये आपका मान लीजिए ये वोल्टेज है और आपका ये टाइम है, यहां पर भी हम वोल्टेज टाइम ही देंगे, लेकिन हम वोल्टेज टाइम जो होगा, इस पॉइंट पे वोल्टेज क्या है ये हो गया, इस पॉइंट पे वोल्टेज क्या है ये हो गया, इस पॉइंट पे वोल्टेज क्या हो गया। तो ये जो आपको मिले ना इस तरीके से, इसी को हम अब डिजिटल कहने लगेंगे। ये जो है इसी को ये पॉइंट ले लिया, ये पॉइंट ले लिया, ये एनालॉग का ये पॉइंट ले लिया, इसको हम डिजिटल कहने लगेंगे। क्लियर है? तो एनालॉग डिजिटल में अंतर भी समझ रहे हैं आप, साथ में ये भी समझ रहे हैं कि Digital Signal होते क्या है। अब आप देखिए कि जो Digital Signal है, पहली चीज तो ये डिसकंटिन्यूअस है। आप ये मान के मत चलिए कि ये लाइनें जुड़ी हुई हैं, नहीं, आपका जीरो ये है और वन ये है। तो मगर मैं इसको ऐसे बनाऊं तो ये बनेगा इस तरीके का, ये आपका जीरो हुआ, ये आपका वन हुआ, फिर यहां पर जीरो जीरो, फिर यहां वन हुआ, यानी कि ये डिसकंटिन्यूअस है, आपस में कंटिन्यूटी नहीं है, यहां पर ब्रेकेज हो रहा है। और साथ में ये आप देखेंगे कि यहां पर इस तक तो वैल्यू आपको मिल रही है, यहां से यहां तक एक ही वैल्यू मिल रही है, यानी कोई इनफाइनाइट वैल्यूज नहीं मिल रही, कोई चेंजिंग वैल्यू नहीं मिल रही। तो Digital Signal आपके डिसकंटिन्यूअस है, जो कि यहां आप देख पा रहे हैं। ये केवल दो वैल्यू ले सकते हैं, एक तो ये जीरो, ये देखिए यह जीरो है, या फिर वन, यही दो वैल्यू ले सकते हैं, यानी कि लो और हाई। जैसे आप एक स्विच आपके घर पे होगा, आप इसको ऑन करिए तो आप वन मान लीजिए, ऑफ कर लीजिए तो जीरो मान लीजिए। इसी तरीके से जब हम Digital Signal का ट्रांसफर करेंगे तो जीरो वोल्ट जब भी मिलेगा रिसीविंग पार्टी को, वो कहेगा कि हमको जीरो मिला है। रिसीविंग पार्टी को आप पांच वोल्ट भेजेंगे, वो कहेगा कि हमें वन मिला है। सारा खेल इस वोल्टेज का है और कुछ नहीं है। डिजिटल, Digital Signal आप कहेंगे कि भाई जो analog signal है उसको तो हम फेज, एम्पलीट्यूड, फ्रीक्वेंसी इन सबसे डिफाइन कर लेते हैं। Digital Signal को भी हम हार्मोनिक्स में डिफाइन कर सकते हैं, यानी कि इसको भी हम साइन वेव बना सकते हैं। ये जो चित्र आ रहा है आप देखेंगे कि यहां पर भी हम वेव इस तरीके से वेव बना सकते हैं, इसको हम हार्मोनिक्स कहते हैं। यानी कि ये ऐसे बनेगा, जितना ज्यादा आप एन बढ़ाएंगे, मैं आपको बताऊंगा आगे चल के, जितना ज्यादा बढ़ाएंगे उतना यहां पर ये और यहां पर इसके वेरिएशन हो जाएंगे। फाइनली आप देखेंगे एन जब इनफाइनाइट हो जाएगा तो स्ट्रेट लाइन हो जाएगी, जो कि आपका Digital Signal ही होता है। तो analog signal की तरह Digital Signal जो है उसमें भी हम एम्पलीट्यूड और फ्रीक्वेंसी और फेज ये बता सकते हैं। ऐसा आप कभी नहीं कह सकते हम नहीं बता सकते, क्योंकि अल्टीमेटली एनालॉग से ही डिजिटल बनता है और इस डिजिटल को भी हम इस तरीके से जो आप चित्र देख रहे हैं हम एम्पलीट्यूड, फ्रीक्वेंसी और फेज में ढाल सकते हैं। अब अब आप कहेंगे देखिए ये जो एम्पलीट्यूड और फ्रीक्वेंसी और फेज तो ये analog signal के फीचर है, तो Digital Signal के Digital Signal के फीचर्स क्या होते हैं? तो सबसे अच्छी बात यह है कि डिजिटल है, ये जीरो और वन ही होता हो सकता है आपके पास, डिस्क्रीट है, नॉन कॉन्टिन्यूस है। तो Digital Signal को डिफाइन करने का तरीका है बिट इंटरवल, क्योंकि आप बिट्स भेज रहे हैं, बेसिकली जीरो वन जीरो वन इस तरीके से ही तो भेज रहे हैं, यही तो आपका सिग्नल है। तो बिट इंटरवल और bit rate, bit interval bit rate. तो बिट इंटरवल और बिट रेट में क्या अंतर है देखिएगा। बिट इंटरवल का मतलब ये होता है जितना समय लगा आपको एक सिंगल बिट को, एक सिंगल बिट को उठाइए, जितना समय यहां से लेकर यहां तक पहुंचने में लगा उसको आप कहेंगे बिट इंटरवल। बिट रेट क्या होगा, कितने बिट आपने एक इंटरवल में या ये कहेंगे एक सेकंड में भेजे। फॉर एग्जाम्पल आप देखिएगा कि यहां पर आप क्या कर रहे हैं कि ये यहां से यहां तक तो ये आपका बिट इंटरवल हो गया, लेकिन एक सेकंड में आप यहां से यहां तक कितने भेज रहे हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो आठ जो है बिट पर सेकंड इसका बिट रेट हो गया, जो कि मैं ये आपको बता रहा हूं। और एक सेकंड में आप एक बिट भेज रहे हैं तो इसका मतलब एक सेकंड में आप एक आठ बिट इंटरवल्स हैं। तो आप जब भी बिट Digital Signal को डिफाइन करेंगे उसमें दो ही चीज होगी कि ये कभी नहीं आता, ये बहुत आगे की, मतलब जब आप थोड़ा एडवांस में पहुंचेंगे तब आप देखेंगे कि एम्पलीट्यूड फ्रीक्वेंसी में कैसे दिखाया जाता है। अगर आप भी बिगनर हैं तो आप बिट इंटरवल और बिट रेट को ही समझेंगे। जो नेक्स्ट बात आती है Digital Signal में वो ये है कि हम ऑडियो सिग्नल का ही इस्तेमाल कर रहे हैं, Digital Signal अपने आप नहीं बनता। analog signal लिया, हम analog signal का यूज कर रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं ट्रांसमिशन नंबर के लिए। अब नंबर का इस्तेमाल कैसे कर रहे हैं, नंबर को हमको भेजना है। अब नंबर को हमको, जैसे आपने कहा कि मुझे छह नंबर भेजना है, कैसे भेजेंगे इसको? इसको हम पहले बिट में कन्वर्ट करेंगे, बिट्स में। अब हम इस इन बिट्स को कन्वे करेंगे एज ए इंफॉर्मेशन, या फिर इसको आगे हम बढ़ाएंगे, आगे भेजेंगे। तो Digital Signal ये कोई ना कोई फिजिकल प्रॉपर्टी यूज करेगा, जैसे आप यहां पर देखिए ये वोल्टेज का करेगा, करंट का करेगा, ताकि हम एक बिट को भेज सके। जैसे अगर हमको जीरो भेजना है तो हम कहेंगे अब यार जीरो वोल्ट भेज देते हैं, वन भेजना है तो हम कहते हैं प्लस फाइव वोल्ट भेज, हम प्लस फाइव, फाइव वोल्ट भेज देते हैं। तो ये वोल्टेज का इस्तेमाल हो रहा है बिट्स को भेजने के लिए। अब आप थोड़ा सा इसको, इसका साइंस समझिए कि अस, असली में Digital Signal काम कैसे करता है। जैसे मैंने बताया आपको छह, अब छह का अगर आप निकालेंगे टू थ्री जा सिक्स, ठीक है, ये आपका हो गया जीरो, टू वन जा टू, तो ये आपका हो गया वन। तो इसका बेसिकली क्या बना वन वन जीरो। तो सिक्स सिक्स का डिजिटल क्या हो गया वन वन जीरो। अगर हमको छह भेजना है तो हम बेसिकली हमको भेजना है वन वन जीरो। अब इसको कैसे भेजेंगे, हम ये पहले डिसाइड कर लेंगे कि देखिए साहब कि जो हाई है मतलब प्लस फाइव वोल्टेज जब होगा तो हम ये कहते हैं कि ये वन होगा, और अगर ये जीरो वोल्टेज है तो हम ये कहेंगे प्लस जीरो वोल्ट। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये आपका लो हो गया। इसका मतलब ये वन और ये वन, इसका मतलब दो हाई हो गए। तो सिक्स भेजना है तो दो हाई भेजने पड़ेंगे, पहला हाई फिर दूसरा हाई, और फिर उसके बाद आपको जीरो भेजना पड़ेगा मतलब लो। तो आप ये देखिए ये सिक्स जा रहा है, ये पहला वन हो गया, ये दूसरा वन हो गया, और अब नीचे आ गया आप जीरो। तो यहां पर आप लिख लीजिए प्लस फाइव वोल्ट, और चाहे तो आप यहां पर और भी दूसरा कर सकते हैं क्योंकि जीरो पे हम माइनस फाइव पे चला गया, लेकिन ऐसा होता नहीं है। मैंने केवल समझाने के लिए किया है कि जीरो बिट क्योंकि लो है इसलिए नीचे दिखाने की कोशिश की है आपको। अब आप एक और समझ लीजिए, इसमें ये जो थिक लाइंस दिख रहे हैं आपको, ये जो राइज हो रहा है ये आपका वन हो गया, जो नीचे की तरफ जा रहा है इसको हम जीरो कहेंगे, ये ध्यान रहेगा। ओके, अब अगली बात जो इसमें आती है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है Digital Signal के लिए, वो ये है कि Digital Signal जैसे analog signal जो होता है वो वो अगर नॉइस है तो बहुत ही ज्यादा उसमें डिस्टॉर्शन हो जाएगा, वो खराब हो जाएगा। Digital Signal जो है वो नॉइस के हिसाब से खराब नहीं होते, उतने ज्यादा नहीं खराब होते, बहुत ही कम खराब होते, क्योंकि है ही कम। डिजिटल तो पूरा का पूरा है ना ऐसे करके, सॉरी एनालॉग, डिजिटल तो केवल इतना इतना है। ये जो वेव्स हैं यानी कि डिजिटल वेव आराम से आप भेज सकते हैं, रिलायबल है, एनालॉग वेव्स की तरह नहीं है। इसमें आप चाहे तो आप वॉचेस की बात कर, बात कर लें, आपके घड़ी में जो बंधी होगी वो डिजिटल वॉच होगी। आपका कंप्यूटर पूरा डिजिटल है, कंप्यूटर से जो भी वायर होते हैं, चाहे आपके कंप्यूटर के अंदर के वायर हों या फिर बाकी NETWORKING केबल्स हों, सब में आपका डेटा जो है वो इस तरीके से ही जाता है, Digital Signal की तरह जाता है, जीरो वन की तरह जाता है, वाई वोल्टेज की तरह जाता है। ओके।